वेगन का भरता आपने काफी खाया होगा, लेकिन आज हम लोग बनाएंगे तरोई का भरता, बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही अलग रस्पी है, इस रस्पी को एक बार खा लेंगे, तो बार बार बनाएंगे, तो इसे जरूर ट्राइ कीजिएगा, ये चोखा बिहार का फेमस और बहूत ही टेस्टी रस्पी है और बहुत ही जली बन जाता है तो आ जा इए स heut करते है तरोई कि कटकर लेते हैं डियाज बें लीआ तब है त्रोई कमथे च्छे चूटी तरोई लिया था उसको दूल कर लिया हूं जाए है थे क्थना फौकर लीज़ा है तिन टमाटर लिया है, आठ दल लेशन की कलिया लिया है, साथ हरी मिर्च लिया है, सभी को कोकर में आट करते हैं एक चेमस सरसो का तेल आट करते हैं हम इसमें पानी आट नहीं करेंगे, तरोई और टमाटर खुद पानी छोड़ता है धकन को बंद कर लेते हैं, एक सीटी आने तक कूकर को तेज आट पर रखा है एक सीटी आने के बाद हमने धीमी आज पर तीन मिनट तक गला लिया है खोल कर चेक करते हैं सबी चीज़े अच्छे से गल गई है सबी चीज़ों को प्लैट में निकाल लेते हैं टमाटर को बावल मेर्ट करते हैं टमाटर को छिलका उताल लेते हैं इस तरह से इसी तरह से सभी टमाटर को छिलके उताल लेंगे तरोई को टमाटर मेर्ट कर लेते हैं मिर्चे कोईट करते हैं इसे बारिक कोट लेते हैं, लेसर मेर्चे कोट लिया है इस तरह से, बारिक हो गया है, टमाटर और तरोई को मैस कर लेते हैं, इस तरह से, सबी चीब अच्छे से मैस कर लिया है, कोटी लेसर मेर्च कोट करते हैं, एक मीटियम साइज को बारिक कट कर लिया है, आड़ करते हैं, प्याज को आड़ कर लिया है, धनिया को धलकर बारिक कट कर लिया है, आड़ करते हैं, चमस भरवार मिर्चर अचारक मिसाल अट करते हैं स्वाद नुसार नमक अट करते हैं चमस सरसो का तेल अट करते हैं सभी चीज़े को मिक्स कर लेते हैं कटोरिम निकाल लेते हैं बहुत ही स्वादिष्ट तरोई का भरता ब्यादी स्टाइल बनकर तयार है इस देस्पी को आप जरूर ट्राए करें आप भी बनाएं खाएं एंजुआए करें अपने फैमिली फ्रेंड में सेयर करें थैंक्स पार वाचिंग माई वीडियो याचिंग करें आप वीडियो करें